वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दे। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
अरे यार, कल रात ही इसके बारे में मैं वीडियो कम्प्लीटली बना चुका था, पर अनफॉर्चुनेटली मेरा ऑडियो किसी कारण की वजह डिलीट हो गया। खैर क्या करेंगे यार, सुबह पाँच बज चुके हैं, मैं ऑडियो देने के लिए बैठ चुका हूँ और लेटेस्ट लीक्स यहाँ पर निकल कर सामने आ रहा है। Oppo Find X7 Pro की लाइव इमेज सामने आ गई है। यहाँ पर एक huge octagon shaped camera island हमको देखने के लिए मिल रहा है, या फिर आपको ज्यादा पता ना चले तो डायमंड कट शेप जैसा वाला एक कैमरा का डॉट आप सिंपली कह सकते हो। हम लोग यहाँ पर Oppo Find X6 Pro की स्मार्टफोन के बारे में एक्सपेक्टेशन लगा लगा कर बैठ चुके हैं कि ये लोग स्मार्टफोन्स भारत के अंदर कब लॉन्च करेंगे, पर ये लोगों की तो हद ही पार हो गई यार। Find X7 भी लॉन्च करने जा रहे हैं फरवरी 2024 के अंदर। खैर अगर मजेदार चीज की अगर बात करें तो बैक साइड आप लाइव इमेज देख सकते हो, काफी यूनिक कैमरा कटआउट इस बार ओप्पो कुछ बड़ा धमाल मचाने वाला है। जैसे कि मैंने आपको बताया, large octagonal camera model rear side देखने के लिए मिलेगा और कर्व एड्स भी देखने के लिए मिल जाएगा। कहा जा रहा है ये स्मार्टफोन आने वाला है पेरिस्कोप सेंसर और एक प्राइमरी कैमरा सेंसर होगा और एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी होगा। बैक साइड हमें जो एक बड़े बड़े कैमरा सेंसर दिखाई दिया जा रहा है उनमें Sony L Y T nine hundred sensor लगभग वन इंच की होने वाली है। सैमसंग की वन इंच की सेंसर देख लिया भाई, अभी सोनी की वन इंच कैमरा सेंसर मैं तो अभी से लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। जैसे ये स्मार्टफोन बाहर निकल कर आएगा भाई क्या ही धमाल मचा सकता है। बैक साइड थोड़ा नजर तीखी करोगे आपको पता चल रहा है कि फ्लैश कुछ अलग ही दिख रहा है, क्योंकि इस बार फ्लैश को साइड में फिट किया गया है, जो कि एक अच्छी बात आप कह सकते हो। आजकल तो ट्रेंड टू के अमोलेड डिस्प्ले वाला चल रहा है, तो ये लोग भी लगे हुए टू के अमोलेड डिस्प्ले और कर्व एड्स पैनल डिस्प्ले देने में, जो कि उतना ज्यादा अच्छा नहीं कहूँ तो गलत नहीं होगा, क्योंकि जब आप गेमिंग वगैरह कंटेंट स्ट्रीम करोगे तो आपके हाथ लग लग कर ये ऑटोमेटिक थोड़े बहुत ऑपरेट होने की चांसेस यहाँ पर होती है। यानी कि मैं बात कर रहा हूँ सैमसंग की ई सेवन सैमसंग की डिस्प्ले मिलने वाली है। रूमर्स मेनली कहा जा रहा है कि हायर वेरिएंट के अंदर Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 वाला चिपसेट हो सकता है और लोअर वेरिएंट के अंदर MediaTek Dimensity 9300 चिपसेट पर देखेंगे आने वाले दिनों में ज्यादा कुछ चिप्स के बारे में इंफॉर्मेशन निकलकर बाहर जरूर आ सकता है। यहाँ पर थोड़ी बहुत कैमरा सेंसर की अगर बात कर ले तो 50 प्लस 13 प्लस 50 मेगा पिक्सल्स की ट्रिपल रेड कैमरा सेटअप तो होगी और 32 मेगा पिक्सल्स की सेल्फी कैमरा होगी। यहाँ पर अच्छी बात बैटरी परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट हमको जरूर मिलने वाली है, जो कि 5000 mAh की होगी और इसको चार्ज करने के लिए 200 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट तो दी जाएगी, यूएसबी टाइप सी पोर्ट और जो भी सेंसर होनी चाहिए स्मार्टफोन में, ये स्मार्टफोन सब कुछ आपको प्रोवाइड कर ही देगा। यहाँ पर अवेलेबिलिटी की बात करें तो सिक्सटीन जीबी रैम वन टेराबाइट की इंटरनल स्टोरेज फिलहाल सामने निकल कर आया है। तो आपको क्या लगता है इस एक धांसू स्मार्टफोन के बारे में आप लोग मेरे को कमेंट्स बॉक्स में जरूर बता सकते हो। तो वीडियो देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।